हेलो माय फ्रेंड्स, आप सभी का अपने चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। और देखिए बहुत सारे कचरे आपको नज़र आ रहे होंगे। तो आज हम बनाना सीख रहा सीखने वाले हैं कि इस कचरे से ऐसी खाद कैसे बनाएं। इससे पहले भी मैंने आपको जो कंपोस्टिंग की वीडियो दी थी उससे आप लोग को बहुत हेल्पफुल मिला और आप लोगों ने काफ़ी पसंद किया है उस वीडियो को। तो आज मैं उस वीडियो में जो कुछ कमियां रह गई थी उनको दूर करते हुए और ईजी वे में मैं आपके साथ में ये वीडियो शेयर कर रही हूँ कि आखिर किचन वेस्ट से और अपने गार्डन वेस्ट से, देखिए ये है किचन वेस्ट, ये है गार्डन वेस्ट, तो कैसे आप कंपोस्टिंग कर सकते हैं बिना किसी झंझट के। तो जी हाँ, अगर आप पहली बार बना रहे होंगे तो आपको बहुत सारी दिक्कतें आती हैं। कभी उसमें जैसे मुझे कमेंट भी आते हैं कि उसमें सुंडियाँ पड़ गई हैं, बदबू आ रहा है, क्या करें। तो कोशिश करूँगी कि इस वीडियो में सारी चीज़ें आपको बता पाऊँ, क्या क्या अगर गलतियाँ होती भी हैं तो आप लोग उसको फेंक देते हैं, फेंकना नहीं है, ये वीडियो पूरा देखिए और आप जान पाएंगे कि अगर ऐसी कोई दिक्कत आती है तो आप क्या करके उसको ठीक कर सकते। कभी भी compost आपका ख़राब नहीं होता है, उसको ठीक किया जा सकता है, चाहे वो कितना भी ख़राब क्यों ना हो गया हो। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और देखते हैं। देखिए ये है हमारा गार्डन वेस्ट। गार्डन वेस्ट में सारी गुलदाउदियों की डंडियों को मैंने काफ़ी बारीक काटा हुआ है, मतलब जब मैं प्रूनिंग कर रही थी तो थोड़ी छोटी छोटी प्रूनिंग करके रखी हुई है। कुछ भगवान को पूजा में जो फूल चढ़ते हैं वो डले हुए हैं। देखिए तो अभी जो गुलदाउदियों की बात है उसको देखिए मैंने आपको पहले भी बताया था कि चार पांच बार उसको चार पांच दिन के लिए धूप में छोड़ दीजिए। तो देखिए धूप में छोड़ने से ये थोड़े ब्राउनिश हो गए हैं और थोड़े से मेरे पास में ताज़े फूल हैं। ठीक है, ये हो गया आपका फर्स्ट कंपोनेंट। दूसरा है किचन वेस्ट। अब किचन वेस्ट में इस समय आपके यहाँ बहुत सारे किचन वेस्ट निकल रहे होंगे। कुछ लोगों की फैमिली छोटी होगी तो आ, मेरे जैसी होगी तो उनके यहाँ बहुत ज़्यादा गार्डन वे, वो किचन वेस्ट नहीं निकलता है। तो आपको करना क्या है, एक बोरी में आप सारी चीज़ों को इकट्ठा करते रहिए या एक बाल, बाल्टी में। तो देखिए सारे इसमें आपको मिल जाएंगे। देखिए इसमें आपको मटर के छिलके हैं, गोभी की पत्तियां हैं और कद्दू के छिलके हैं। तो इस तरीके की चीज़ें आपको, आलू के छिलके हैं, तो सारी ही गार्डन की चीज़ें जो हैं, देखिए प्याज के छिलके भी, लहसुन के छिलके, अदरक के छिलके, तो जो भी चीज़ है, यहाँ तक कि फल के छिलके और पील, वो सारा कुछ यहाँ पर है। तो अब आप लग रहा होगा कि बहुत ग्रीन नहीं है, वो इसलिए नहीं ग्रीन है क्योंकि ये एक हफ्ते का स्टोर करके मैं रखी थी, उसको धूप में डाल दिया है। तो अब देखिए बहुत ज़्यादा ग्रीन होता है तो तभी आपका जो है उसमें ना मक्खियाँ और इस तरीके से बदबू, फितंगे पड़ते हैं। अगर आप इस तरीके से थोड़ा सा उसको ड्राई कर लेते हैं धूप में तो बहुत अच्छा रहता है, तो उसमें बहुत ज़्यादा स्मेल वगैरह नहीं आती है। तो फर्स्ट कंपोनेंट आपका गार्डन वेस्ट हो गया, सेकंड कंपोनेंट आपका किचन वेस्ट हो गया। किचन वेस्ट में आप क्या क्या चीज़ ले सकते हैं, आपकी कोई चावल, दाल, इस तरीके की चीज़ें जो हैं जो पकी हुई नहीं है, वो अगर ख़राब हो गए हैं, उसमें घुन लग गए हैं, वो भी आप इसमें डाल सकते हैं। अंडे के बॉयल किए हुए छिलके भी डाल सकते हैं।
आप जो है सब्जियों के किसी भी तरीके की सब्जियों के छिलके डाल सकते हैं, कोई सब्जी सड़ गई हो वो डाल सकते हैं, फल सड़ गया हो वो डाल सकते हैं। बस जो वो होते हैं ना सिट्रिक फ्रूट, वो डालने से थोड़ा अवॉइड करिए। जब आप सिट्रिक फ्रूट डालते हैं तो आपका जो प्रोसेस होता है वो धीमा हो जाएगा, गलत हो जाएगा, compost बन जाएगी, लेकिन प्रोसेसिंग जो है वो थोड़ी स्लो हो जाएगी। तो कमेंट जो है ये भी आते थे क्या नींबू डाल सकते हैं, संतरा डाल सकते हैं, डाल सकते हैं, लेकिन जो compost आपकी चार महीने में बननी होगी उसका प्रोसेस काफ़ी लंबा हो जाएगा, वो जाके कहीं छः से आठ महीने में बनेगी। तो उनका आप चाहें तो अलग से compost कर सकते हैं। इसमें अनार के छिलके आप ऐड करिए, बहुत अच्छा आयरन का सोर्स होते हैं। और देखिए सबसे पहले आपने देख लिया कार्बन वेस्ट के लिए मैंने थोड़ा सा ड्राई करके अपना गार्डन वेस्ट लिया है। ग्रीन वेस्ट के लिए मैंने अपना जो अपने भगवान को चढ़ाया है वो लिया है, और ये ग्रीन वेस्ट ही है, इसको मैंने थोड़ा सा ड्राई आउट किया है। ये भी आप ले सकते हैं, चाहे तो छोटा-छोटा काट के ले सकते हैं, और अगर जल्दी बनाना चाहते हैं तो छोटा-छोटा काट के लीजिए, नहीं तो ऐसे भी ले सकते हैं। तो ये सारा किचन वेस्ट धूप में दो से तीन दिन मैंने ड्राई किया है। नेक्स्ट कंपोनेंट की बात करें तो वो है ये कार्डबोर्ड। तो देखिए इस तरीके से कार्डबोर्ड के टुकड़ों को आप ले सकते हैं। आपके यहाँ कभी ना कभी फ्रिज है या टीवी है, इस तरीके की चीज़ें आती हैं, या कभी आप ऑनलाइन कोई सामान मंगाते हैं तो उनसे भी आप ये गार्डन के लिए यूज़ में ले सकते हैं। ये कार्डबोर्ड के टुकड़े आपको लेने हैं। इनसे होगा क्या, जो भी एक्स्ट्रा मॉइस्चर होगा वो ये होल्ड करके रखेंगे, मतलब ये जो है उसको बैलेंस कर देंगे। बहुत ज़्यादा गीला रहता है तभी मच्छर, मक्खी, बदबू ये सारी चीज़ें आती हैं। अब नेक्स्ट जो चीज़ है, जो आपने compost का अगर कभी बनाई होगी तो इस तरीके का compost आपके पास होगा। देखिए अभी भी इसमें देखिए पतले पतले से रेसे हैं हमारे। तो अगर आपने कभी compost बनाई होगी तो वो लेनी है आपको, और अगर अभी तक आपने कभी compost नहीं बनाई है तो डायरेक्ट आपको लेनी है गार्डन की सॉइल। तो गार्डन की सॉइल सभी के पास में होगी, थोड़ी ड्राई सॉइल लीजिए। देखिए ये मेरी जिसमें गुलदाउदियाँ लगाई थी उसी के साथ में मैं आज आपको बनाकर दिखाने वाली हूँ, क्योंकि जो मैंने लास्ट वीडियो बताया था जो आप लोग ने काफ़ी पसंद किया, उसमें मैंने अपना compost के साथ में बताया था। ये हो गई। अब उसमें बहुत सारे लोगों ने बोला क्या इसको ज़मीन पे बना सकते हैं? बिल्कुल बना सकते हैं। अगर आपके पास बहुत बड़ी एरिया है तो आप इसको ज़मीन पर इसी तरीके से, जिस तरीके से मैं लेयरिंग करना सिखा रही हूँ उस तरीके से बना सकते हैं। या जैसे कि मैं पहले छोटे स्तर पे बनाती थी तो मैंने आपको दिखाया था एक नीले और ग्रीन कलर का बकेट था उसमें बनाती थी, लेकिन अभी वो सारे मेरे फूल हैं उसमें कंपोस्टिंग हो रही है। तो मैं सिंपल क्या करने वाली हूँ, ये देखिए ये बोरी है, ये थोड़ी सी गली हुई है और नीचे से इसमें काफ़ी होल है, ये देखिए इस तरीके से। तो इस तरीके से सबसे पहले आपको एक बोरी लेनी है, इसमें नीचे में आपको क्या मिलाना है, ये जो आपका ड्राई कार्बन का काम करेगा, ये गत्ते, जिससे कि पानी जो है बहुत जगह इधर उधर नहीं फैले, इसलिए हम ये बिछाएँगे। इसकी पूरी एक लेयर लगा लेंगे इसके नीचे। चलिए इसको लगा लेती हूँ पहले मैं। तो देखिए यहाँ पे मैंने एक जो है एक लेयर लगा दी है अपने ये गत्तों की। अब इसके ऊपर मैं डालने वाली हूँ अपना फूल वाला। देखिए गुलदाउदियाँ हैं जो जो कि सूखी हुई हैं, एक लेयर हमको इसकी लगानी है। ये देखिए इस तरीके से आप लेयर लगा लीजिए। मैं एक हाथ से कर रही हूँ, एक लेयर लगा लीजिए। और सभी को मैं तो बोलती हूँ सभी को कंपोस्टिंग करनी ही करनी चाहिए। तो ठीक है, देखिए ये हमने लगा ली। अब इसके ऊपर जो आपकी मट्टी है ना, ये ये इस तरीके से डालिए, क्योंकि इसी मट्टी में वो एंजाइम है जो इनको compost करेंगे। क्योंकि आप लोग भी आ, वर्मी compost है या कोई ना कोई खाद जो है यूज़ करते होंगे, उसी के वजह से ये compost होंगे। तो ये देखिए इस तरीके से डाल दिया। अब इसके ऊपर हमको डालना है अपना किचन वेस्ट। तो आप ये छोटे से अगर स्तर पे कर रहे हैं तो कोई गमले में भी कर सकते हैं, या फिर इस तरीके से बोरियों में कर सकते हैं, या फिर आपके पास कोई ड्राम है या कोई ऐसा बकेट है तो उसको ले सकते हैं, लेकिन उसमें नीचे से आपको होल करना होगा। तो ये डाल देंगे हम। अब क्योंकि ये ज़्यादा किचन वेस्ट ज़्यादा ही गीला होता है, तो इसके ऊपर हम फिर से ये अपनी गत्ते के टुकड़े डालेंगे। ठीक है, गत्ते के टुकड़े डालेंगे, थोड़ी सी मट्टी डालेंगे, ये डाल दिया हमने। इसी तरीके से हमको लेयरिंग तैयार करनी है। अब इसके बाद करना क्या है आपको, इसमें पानी का छिड़काव। कभी भी जो आपकी कंपोस्टिंग होती है वो ड्राई में नहीं होती। अभी आप देख रहे हैं सब कुछ ड्राई है, इसमें आपको पानी ऐड करना। पानी कैसा ऐड करना है, गुड़ मिला हुआ पानी आप ऐड कर सकते हैं। गुड़ को एक बकेट में थोड़ा सा घोल के रख दीजिए, करीबन एक से दो दिन के लिए, वो आप डाल सकते हैं। और उसी में थोड़ा सा दही डाल दीजिए। ये बहुत ही अच्छा आ, काम करता है इसको गलाने का। उनका खाना होता है बैक्टीरिया का, मोस्टली गुड़ जो होता है बैक्टीरिया का खाना होता है। और अगर आपको मिल जाता है वेस्ट डिकम्पोजर तो उसको आप यूज़ कर सकते हैं। उससे बहुत ही जल्दी और बहुत अच्छी क्वालिटी का आपका वेस्ट जो है वेस्ट जो है वो compost में बदल जाता है। वेस्ट डिकम्पोजर सभी gardeners के लिए काफ़ी अच्छा है, तो वो आप यूज़ कर सकते हैं। उसको बनाने के लिए बीस रुपए की या पच्चीस रुपए की एक डिब्बी आती है, उसको एक दो सौ लीटर में आप बन, बना सकते हैं। और उसमें थोड़ा गुड़ डाल के उसको मिक्स करिए। उसका पानी, जैसे हम ये पानी डाल रहे हैं ना, गुड़ वाला पानी डाल रही हूँ मैं, ये देखिए इस तरीके से थोड़ा सा गुड़ मैंने भिगो के रखा था, तो ये पानी मैं डाल रही हूँ, आप चाहें तो ये यहाँ पर अगर आपके पास आपके एरिया में वेस्ट डिकम्पोज़र मिल जा रहा है तो वो ऐड कर सकते हैं। ऐसे आप छिड़काव करिए, फिर से सूखी लेयर लगाइए, फिर से गीली लेयर लगाइए, इस तरीके से आपको अपना पूरा ये बनाना है। अब जो क्वेश्चन आते हैं वो क्वेश्चन का आंसर बता दूं। लोग बोलते हैं कि सुंडियाँ पड़ गई हैं या फिर फुतंगे आ रहे हैं, कुछ मकड़ी के बच्चे, ओ मकड़ी के नहीं सॉरी मक्खी के बच्चे हो गए हैं। तो उसके लिए आप सिंपली क्या करेंगे, उसमें थोड़ा सा ड्राई सॉइल ऐड करेंगे, सूखी मिट्टी ऐड कर दीजिए, थोड़ा सा चला दीजिए, ऊपर से सूखी मिट्टी से उनको ढक दीजिए, वो सारे फिर से डीकम्पोज हो जाएंगे। कभी बदबू आ रही है तो पानी देखिए बहुत ज़्यादा तो नहीं, अगर पानी ज़्यादा है तो उसमें ड्राई सॉइल ऐड करिए, वो सही हो जाएगा। जब ये आपका पूरा भर जाए तो इस तरीके से इनके मुंह को बंद करिए टाइटली और इनको सेमी शेड एरिया में रख दीजिए। धूप में नहीं रखना है, सेमी शेड एरिया में रखना है। अगर आप धूप में रखेंगे तो इनका मॉइस्चर जैसे जैसे उड़ते जाएगा ये कंपोस्टिंग स्लो होते जाएगी। तो ये कुछ चीज़ें हैं जो आपको ध्यान में रखनी है, जो मैंने शायद पिछले वीडियो में मैं क्लियर नहीं कर पाई थी, जो मुझे लगातार क्वेश्चन आते ही रहते थे। और अगर अभी भी मुझसे कोई टॉपिक छूट रहा हो तो आप मुझसे कमेंट करके पूछ सकते हैं। लेकिन मैं ये कहना चाहूँगी कि आप सभी लोग कंपोस्टिंग ज़रूर करें। तो आप ये जितना देख रहे हैं ये सारी मेरी इस बोरियों के अंदर भरने वाली हैं और हर पंद्रह दिन पे मैं इनको उलट पुलट कर देती हूँ, मतलब एक डंडा लेके ऐसे हिला देती हूँ, नहीं तो बहुत ज़्यादा हैट्रिक हो जाता है। तो मैं पूरी बोरी पलट के उसको पूरा मिक्स करके और फिर से कर देती हूँ। एक शॉर्ट वीडियो मैं ज़रूर शेयर करूँगी जो मैंने ज़मीन पे बनाया है। कुछ लोगों के कमेंट थे कि क्या ज़मीन पे भी बनता है। जी हाँ, ज़मीन पे भी बनता है। मैंने ये ज़मीन पे भी बनाया है, जो मेरा ग्राउंड गार्डन है वहाँ पर। तो उसका एक शॉर्ट वीडियो मैं आपको शेयर करूंगी। और पूरे ग्राउंड गार्डन में मैंने कोई भी compost बाहर का यूज़ नहीं किया है, मेरे खुद की बनाई हुई compost मैंने उस गार्डन में डाली है और जिसका नतीजा आप देख ही रहे हैं कि कितने प्यारे तरीके से वहाँ पे वेजिटेबल ग्रो हो रहे हैं। तो होप है फ्रेंड्स और आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। पहले जो मैंने वीडियो डाली थी उसमें जो कुछ पॉइंट छूट गए थे उसको मैंने इस वीडियो में क्लियर किया है। तो अभी मौसम बहुत अच्छा है, इस मौसम में तैयार करिए अपनी कंपोस्टिंग और अक्टूबर में बहुत अच्छे से compost किया हुआ आपका खाद आपके पास होगा। तो इसी टॉपिक के साथ में मैं ले रही हूँ आपसे विदा। नेक्स्ट टॉपिक पे फिर मिलूंगी। Okay my friends, bye bye, happy gardening and be safe.